नमस्कार स्वागत है आपका इंडिया न्यूस के डिजिटल प्लैटपॉर्म पर और मैं हूँ आपके साथ गुलिस्ता प्र्यागराज में पुलिस कस्टेडी में 15 एप्रिल की रात में एक बोलियों से भुने गए माफिया तीक एहमद और अश्रव की हत्या के मामली में उसक कि अतीक और अश्रव की हत्या में सरकार का हाथ है उन्होंने कठित तौर पर एक सेवानिवरित न्यायधीश या एक स्वतंत्र एजेंसी की अध्यक्षिता में व्यापक जाच की मांग करते हुए सुप्रीम कोर्ट का रुख अपनाया है इसके साथ ही आईशा नूरी ने अ अपने दोनों भाई के कतल को कस्टिडी में और एक एक्स्ट्रा जूडिशियल किलिंग करा दिया याचिका में कहा कि उच्चिस्तरिय सरकारी एजेंटों में जरिये घटना की योजना बनाये उन्होंने उसके परिवार के सदस्यों को मारने के लिए प्लैन बनाया पुलिस अफसरों को पूरी छूट दी हुई थी बता दे कि पूरा मामला क्या है दरसल माफिया अतीक एहमद और उसके भाई अश्रफ एहमद की 15 एप्रेल की रात को प्रयामराज के कॉल्विन हॉस्पिटल के बाहर पुलिस हिरासत में तीन हमलावरों ने गोलियों बरसा कर उसकी ह अतीक और अश्रफ पर हमला करने वाले तीनों हमलां बर मीडिया कर्मी बनकर वहां पहुचे थे और हत्याकांट के तीनों आरोपियों को पुलिस ने घटना इस्थल से ही पकड़ लिया था तीनों शूटर्स के पहचान लवलेश दिवारी अरुन मौर्य और सनी सिंग के र गतार अतीक से पूच्टाज चल रही थी साबरमती जेल से अतीक और बरेली जेल से अश्रफ को प्रियागराज लाकर पुलिस पूच्टाज में जुटी थी 15 एपुलिस दे रात दोनों माफियाओं बंदूों का मेडिकल चेक अप कराने लिए अस्पताल लेकर आई थी अस्पताल के बाहर ही मीडिया कर्मी बन कर आए तीन हमलावरों ने दोनों भाईयों को गोली मार कर उनकी हत्या कर दोनों की मौकाय वारदात पर ही मौत होगी फिलाल के लिए नहीं जुड़े रहें इंडिया न्यूस के डिजिटल प्लैटफॉर्म के साथ धन्यवाद